हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आइसोमेरिज्म, यानी यहाँ पे हमारा आज का टॉपिक है समावयवता। देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे समावयवता, क्योंकि इस टॉपिक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पुटअप हो सकते हैं। यानी ये जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो बस आप अच्छे से समझिएगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम इस जो आइसोमेरिज्म यानी जो समावयवता वर्ड है इसका मीनिंग जानेंगे कि ये जो वर्ड होता है ये क्या है, क्या समावयवता होती है और कैसे हम इसे समझने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे जो समावयवता होती है इसका जो मीनिंग होता है वो ये होता है कि it is phenomenon when two or more compounds possess the same molecular formula. यानी आपके यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात आपको क्या ध्यान रखनी है, सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। यानी आपको दो कंपाउंड दिए हुए हैं, क्या दिए हुए हैं, दो कंपाउंड। मान लीजिए मैंने एक कंपाउंड ये ले रखा है, एक कंपाउंड ये ले रखा है। तो अब आपको क्या इसमें बताना है कि डिफरेंट क्या है। तो देखिए दोनों ही क्या है, मार्कर है। क्या है, दोनों मार्कर है। साइज भी क्या है दोनों की सेम है, बट यहाँ पे डिफरेंट क्या हुआ, डिफरेंट यहाँ पे क्या है, कलर है, एक रेड है और एक क्या है, ब्लैक है। उसी प्रकार से समावयवता में क्या होता है, आपको दो कंपाउंड दिए हुए होंगे और वो कंपाउंड क्या होंगे, ऑर्गेनिक कंपाउंड होंगे, और उन कंपाउंड में आपको बताना है कि फाइनली इसमें डिफरेंट क्या है। तो वहां पे डिफरेंट क्या होगा, सब कुछ सेम होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा, बट वहां पे डिफरेंट क्या होगा, देखिए डिफरेंट प्रॉपर्टीज, यानी यहाँ पे जो फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज होंगी वो क्या होंगी, डिफरेंट होगी। यानी जैसे हमारा मार्कर है ये कैसा है, रेड कलर का है मार्कर, बट चलता कैसा है, रेड कलर का। यानी यहाँ पे ये जो इसका फेनोमेना हो गया, ये क्या हो गया, इसकी कलर शो प्रॉपर्टी हो गई कि ये रेड ही चलेगा, और जो ब्लैक वाला है इसकी प्रॉपर्टी क्या हो गई, ये ब्लैक ही चलेगा, जबकि दोनों क्या है, मार्कर है। उसी प्रकार क्या हो गए, दो आपको ए और बी अलग अलग कंपाउंड दिए हुए होंगे, क्या दिए हुए होंगे, कंपाउंड दिए हुए होंगे, और ये कंपाउंड क्या करेंगे, सेम होंगे। क्या होंगे, सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला रखेंगे। सेम क्या रखेंगे, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। बट यहाँ पे डिफरेंट क्या होने वाला है, प्रॉपर्टीज क्या होने वाली, डिफरेंट प्रॉपर्टीज। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे डिफरेंट क्या होगी, प्रॉपर्टीज क्या होगी, डिफर होगी, यानी अलग अलग यहाँ पे क्या हो जाएगी, आपकी प्रॉपर्टीज हो जाएगी। ऐसे कंपाउंड को हम क्या बोलते हैं, आइसोमर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आइसोमर्स बोलते हैं। और इस फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, आइसोमरिज्म बोलते हैं। तो देखिए आपको बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे समझ में आ गया कि जो आइसोमेरिज्म होता है वो क्या होता है और जो ये फिनोमेना है वो किस प्रकार से यहाँ पे वर्क करने वाला है। तो देखिए आपको यहाँ पे ये समझ में आ गया है। अब हम चलते हैं इसके एग्जाम्पल की तरफ।
तो देखिए यहाँ पे हम एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। माना कि मैंने यहाँ पे दो कंपाउंड लिए हुए हैं। क्या ले लिए मैंने यहाँ पे? दो कंपाउंड। अब देखिए वो दो कंपाउंड है, जो कोई भी दो कंपाउंड, जैसे आप सोच लीजिए मैंने प्रोपेनॉल लिया। क्या लिया मैंने? प्रोपेनॉल। तो देखिए एग्जाम्पल लेते हैं कि हम कैसे डिसाइड करेंगे कि यहाँ पे कौन सा आइसोमेरिज्म हो रहा है। जैसे मान लीजिए मैंने प्रोपेनॉल लिया। अब आपको पता है प्रोपेनॉल क्या होता है, मेथ एथ प्रोप, और यहाँ पे क्या लगा दिया, ओच। ये क्या हो गया आपका प्रोपेनॉल। अब आप ये मत पूछना कि आपने इसका नाम इतना इजी वे में कैसे लिख दिया, क्योंकि मैंने IUPAC का जो एक पूरा लेक्चर है वो मैंने आपको करवा रखा है। अगर किसी ने नहीं देखा है तो पिछले लेक्चर को प्लीज जाके देख के आइए। तो ये क्या हो गया आपका प्रोपेनॉल। क्या हो गया? प्रोपेनॉल। ओके, अब देखिए यहाँ पे प्रोपेनॉल का हमें क्या चाहिए? आइसोमर चाहिए, यानी जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा वो तो क्या होगा, इसी प्रकार का होगा, बट हमें यहाँ पे डिफरेंट क्या चाहिए, प्रॉपर्टी चाहिए। तो आप क्या करोगे, इस प्रोपेनॉल में कुछ ना कुछ चेंज कर दो। क्या कर दो? कुछ ना कुछ चेंज कर दो, तो वो आपका क्या बन जाएगा, आइसोमर बन जाएगा। जैसे मान लीजिए मैंने इस प्रोपेनॉल को इस प्रकार लिख दिया। देखिए ये भी क्या है, एल्कोहल ही है, बट ये कौन सा एल्कोहल है, मेथ एथ प्रोप। क्या हो गया, प्रोप। अब देखिए यहाँ पे 1 और 2, 2 कार्बन पे क्या है, ओल है, तो ये क्या हो गया, प्रोपेन 2 ओल। क्या हो गया, प्रोपेन 2 ओल। और जबकि ये क्या था, प्रोपेनॉल। देखिए जब हमारे यहाँ पे नेमिंग में फर्क आ जाता है, देखिए नेमिंग में क्या आ रहा है, फर्क आ रहा है। जब भी आपके नेमिंग में फर्क आ जाए तो आप समझ लेना कि हाँ मैंने एकदम करेक्ट यहाँ पे आइसोमर ड्रॉ किया है। अब देखिए आइसोमर कैसे पहचानेंगे, अच्छे से देखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या था, कार्बन था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, 3 हाइड्रोजन लगे हुए हैं। यहाँ पे क्या है, कार्बन, और कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, 2 हाइड्रोजन लगे हुए हैं। यहाँ पे क्या है, कार्बन, और कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, 2। अब आप जरा सोचिए, देखिए कार्बन कितने हो गए, 3। कितने कार्बन हो गए, 3। तो लिखिए C3 लिख दिया। हाइड्रोजन देखिए 1 2 3 4 5 6 7, यानी हाइड्रोजन 7 और एक ये वाला, तो कितने हो गए, 8। यानी हाइड्रोजन हमारे पास यहाँ पे कितने हैं, 8 है। फिर देखिए ऑक्सीजन कितना है, 1। तो ये आपका क्या है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। ये क्या है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। मैंने बोला ना सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, यानी हमें अब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला समझना होगा कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है। तो आपने देखा कि C3 है, C3H8 है और एक क्या है, ऑक्सीजन है। अब हम इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देखते हैं। देखिए यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे क्या है, 3 हाइड्रोजन है और यहाँ पे भी क्या है, 3 हाइड्रोजन है। अब देखिए यहाँ पे कितना हाइड्रोजन है, 1 हाइड्रोजन है। तो देखिए 3 1 कितने हो गए, 4, 4 और 3 कितना हो गया, 7, 7 और एक हाइड्रोजन कितना हो गया, 8, यानी यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हो गए, 8। कार्बन कितना है, 1 2 3, यानी कार्बन कितना है, 3, ऑक्सीजन कितना है, 1। तो देखिए ये भी C3H8O है और ये भी C3H8O है, यानी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों के दोनों जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो क्या है, एकदम सेम है। बट जैसे ही हमने इनकी नेमिंग करी तो ये तो क्या हो गया, प्रोपेनॉल, जबकि ये क्या है, प्रोपेन 2 ऑल। यानी यहाँ पे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होते हुए भी यहाँ पे ये जो प्रॉपर्टीज होगी वो क्या हो गई, डिफरेंट हो गई। इस प्रकार हम इन्हें क्या बोल देते हैं, आइसोमर्स। तो आपको समझ में आ गया कि हम आइसोमर्स कैसे बोलते हैं, कैसे हम समावयवी बोलते हैं कि समावयवी क्या होता है। तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, समावयवी होंगे, यानी ये दोनों आपस में क्या है, आइसोमर्स हैं। क्या है, आइसोमर्स। तो देखिए इस प्रकार आपने बहुत ही इजी वे में आइसोमर्स को समझ लिया। अब आपके दिमाग में हेडेक नहीं होना चाहिए कि आइसोमर क्या होता है, कैसे हम इसे क्वेश्चन सोल्व करेंगे, कैसे हमें यहाँ पे ऐसी जो प्रॉब्लम आएगी उन्हें सोल्व करना है। कुछ नहीं करना है, चुपचाप मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देखना, C3H8O C3H8O जो भी आपको दिया हुआ है उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देखना है क्या सेम है या नहीं है। फर्स्ट कंडीशन यही है कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हमारा सेम आ रहा है या नहीं आ रहा है। उसके बाद में हमें क्या करना है, उसमें कहीं ना कहीं ऐसा एक अरेंजमेंट करो कि वो जो पहले वाला है उसकी तुलना में क्या हो जाए, डिफर हो जाए, वही आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे आइसोमर हो जाएगा। तो बहुत ही ईजी है आइसोमर, किसी प्रकार से आपको यहाँ पे घबराने की जरूरत नहीं है। तो देखिए बहुत ही इजी वे में आपने आइसोमर को समझ लिया। तो देखिए स्टूडेंट्स, अब हम यहाँ पे समझने वाले हैं टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म, यानी यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि कितने प्रकार की जो समावयवता होती है वो कितने टाइप की यहाँ पे हो सकती है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज है। तो देखिए यहाँ पे हम देख रहे हैं टाइप ऑफ आइसोमरिज्म। तो देखिए यहाँ पे जो आइसोमरिज्म यानी जो आपकी समावयवता होगी वो 2 टाइप की हो जाएगी। कितने टाइप की हो जाएगी, यहाँ पे 2 टाइप की हो जाएगी। एक होता है आपका यहाँ पे स्ट्रक्चरल आइसोमर और एक होता है स्टीरियो आइसोमर। यानी आपकी जो समावयवता है वो कितने टाइप की हो जाएगी, यहाँ पे 2 टाइप की हो जाएगी। कितने टाइप की है, 2 टाइप की। फर्स्ट क्या है, स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, और सेकंड क्या है आपका यहाँ पे स्टीरियो आइसोमेरिज्म। देखिए जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म होता है और जो यहाँ पे स्टीरियो आइसोमेरिज्म होता है, ये दोनों आपस में क्या है, बहुत ही अलग बातें हैं। इसका जो मैटर होगा वो अलग चलेगा और इसका मैटर होगा वो अलग चलेगा, यानी ये दोनों ही एक दूसरे से लिंक्ड नहीं है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि जो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म होता है वो कितने टाइप का होता है। तो देखिए यहाँ पे ये 5 टाइप का होता है। कितने टाइप का होता है? 5 टाइप का। तो देखिए यहाँ पे ये 5 टाइप में डिवाइडेड है, जिसमें हमारा पहला टाइप कौन सा है? Chain isomerism. कौन सा है? Chain isomerism. अब है सेकंड कौन सा है यहाँ पे हमारा, वो है पोजिशनल आइसोमरिज्म। कौन सा है सेकंड यहाँ पे? Positional isomerism. देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है पहला कौन सा है? Chain isomer. Second कौन सा है? पोजिशनल। थर्ड कौन सा है यहाँ पे आपका? Functional group isomerism. कौन सा है? Functional group isomerism, functional group isomerism. फिर है यहाँ पे फोर्थ, यहाँ पे है मेटामरिज्म, और फिफ्थ लास्ट है आपका टोटोमेरिज्म। तो देखिए समझ में आ रहा है आपको कितने टाइप है यहाँ पे? 5 टाइप है। फर्स्ट हो गया chain isomerism, second position, third functional, fourth यहाँ पे मेटामरिज्म एंड फिफ्थ हो गया यहाँ पे टोटोमरिज्म। तो देखिए यहाँ पे हम डिटेल में इन सब की बात करेंगे कि चेन क्या होता है, पोजिशनल क्या होता है, फंक्शनल क्या होता है, मेटामरिज्म क्या होता है और टोटोमरिज्म क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम इसका मीनिंग जानते हैं कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म का मीनिंग क्या होता है। तो देखिए स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म को बोलते हैं हम संरचनात्मक समावयवी। क्या बोलते हैं? संरचनात्मक समावयवी। और इसे बोलते हैं हम त्रिविम समावयवी। क्या बोलते हैं? त्रिविम समावयवी। तो इस प्रकार आपको ये समझ में आ गया। अब देखिए जो स्ट्रक्चरल क्या होता है वो हमें जानना है। देखिए जो संरचनात्मक होता है इसके नेम से ही आपको पता चल रहा है। देखिए संरचनात्मक यानी यहाँ पे क्या होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होगा, जो हमारी यहाँ पे डेफिनेशन चल रही थी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा सेम, तो वो तो यहाँ पे भी होगा। क्या होगा? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपका क्या होगा? सेम होगा, बट यहाँ पे डिफरेंट क्या होगा, संरचना यानी जो स्ट्रक्चर होगी वो क्या होगी, उसकी डिफरेंट होगी। देखिए बहुत इजी टॉपिक है, याद करने की कोई जरूरत नहीं है। जो ये नाम दिए हुए हैं ना वही क्या होगा यहाँ पे डिफरेंट होगा। तो इसमें बताइए आप कुछ भी याद करने के लिए आपको कुछ भी सोचना पड़ेगा क्या? यहाँ पे किसी भी प्रकार का यहाँ पे आपको याद करने की जरूरत नहीं है कि हम इसे कैसे याद करें, बस जो नाम दिया हुआ है वो ही यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट होगा। यानी यहाँ पे स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है, यानी डिफरेंट क्या होगा, स्ट्रक्चर होगी। यहाँ पे स्टीरियो है तो डिफरेंट क्या होगी, यहाँ पे स्टीरियो होगी। अगर यहाँ पे देखिए चेन दिया हुआ है, अब देखिए चेन दिया हुआ है तो मैंने क्या बोला, नाम के अकॉर्डिंग आपको समझना है। अभी मैंने आपको chain isomerism, positional, functional group, इनका कुछ भी मीनिंग नहीं बताया है। बस आप एक बार सोचिए, अगर मैंने नहीं बताया होता तो आप इनका क्या मतलब निकालते, आप इनका यही मतलब निकालते कि आपने जो लिखा है चेन, क्या लिखा है चेन, इसका मतलब क्या हो गया, चेन यहाँ पे क्या होगी, डिफरेंट। यहाँ पे पोजीशन क्या होगी, डिफरेंट। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, डिफरेंट। यहाँ पे क्या होगा, टोटोमेरिज्म होगा, और यहाँ पे क्या होगा, मेटामेरिज्म होगा। बस ये दो क्या है थोड़े समझने वाले हैं, बाकी इन तीनों का मीनिंग क्या है एकदम सेम है कि यहाँ पे चेन क्या होगी, डिफरेंट, पोजीशन डिफरेंट और फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट। तो देखिए इस प्रकार हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चेन आइसोमेरिज्म। फर्स्ट क्या हो जाएगा यहाँ पे, चेन आइसोमेरिज्म यानी श्रृंखला समावयवता। तो देखिए मीनिंग आपको इसके नाम से ही पता चल रहा है, यानी सेम तो क्या होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। सेम क्या होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, बट डिफरेंट क्या होगा यहाँ पे, चेन। तो डिफर क्या होगा, चेन। तो डिफरेंट क्या हो गई यहाँ पे, चेन हो गई। तो इस प्रकार ये क्या हो गया, चेन आइसोमरिज्म हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम समझते हैं चेन आइसोमरिज्म को एग्जाम्पल से। तो देखिए आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल सोचिए जहां पे चेन क्या हो जाए, डिफरेंट हो जाए। तो देखिए यहाँ पे हम पहला एग्जाम्पल ले लेते हैं हेक्सेन। तो देखिए हेक्सेन कुछ इस प्रकार से ड्रॉ कर दिया।
यानी यहाँ पे ये क्या हो गया C6H14, ये क्या हो गया अनहेक्सेन, क्या हो गया अनहेक्सेन। समझ में आ गया आपको क्या हो गया ये अनहेक्सेन। कितने कार्बन हो गए 1 2 3 4 5 एंड ये 6। तो ये क्या हो गया आपका अनहेक्सेन, यानी 6 कार्बन हो गए। और इसका नामकरण मैंने आपको पहले ही बता दिया था। अब देखिए यहाँ पे इसका आपको क्या ड्रॉ करना है, आइसोमर ड्रॉ करना है। यानी यहाँ पे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो C6H14 ही रखना है, बट ये जो स्ट्रक्चर है इसको क्या करना है, यहाँ पे डिफरेंट करना है। तो देखिए किस प्रकार करेंगे, अगर मैं इस स्ट्रक्चर को कुछ इस प्रकार ड्रॉ कर दूं तो देखिए यहाँ पे कितने कार्बन हो गए 5, कितने हो गए 5 कार्बन हो गए। अगर मुझे 6 कार्बन लगाना है तो वो मैंने 6 नंबर का कार्बन यहाँ पे लगा दिया, यानी अब यहाँ पे कार्बन कितने हो गए 1 2 3 4 5 6, यानी ये क्या हो गया C6 हो गया। अब देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं 3, 2 कितने हो गए 5, 5 और 1 कितना हो गया 6, 7 8 9 10 11 12 13 14, यानी क्या हो गया C6H14। देखिए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो गया यहाँ पे सेम, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है यहाँ पे सेम है, बट अनहेक्सेन से ये क्या बन गया, देखिए क्या नाम हो गया इसका, ये क्या हो गया मेथिल, क्या हो गया मेथिल, कितने नंबर पे है 3 नंबर पे है, तो क्या हो गया 3 मेथिल मेथ प्रोब्यूट पेंट, तो क्या हो गया पेंटेन। तो यानी यहाँ पे देखिए नेमिंग क्या हो गई डिफरेंट। मैंने आपको यही बताया था कि आइसोमर को पहचानने का इजी वे क्या है, नेमिंग। देखिए जहां कहीं भी आपको नेमिंग है जो डिफरेंट मिल जाए तो आप समझ लीजिएगा कि वो 101% क्या हो गया यहाँ पे आइसोमर हो गया। तो देखिए इसकी नेमिंग क्या है अनहेक्सेन, और इसकी नेमिंग क्या है 3 मेथिल पेंटेन, यानी नेमिंग क्या हो गई डिफरेंट हो गई। लेकिन मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देखिए ये भी सेम है, ये भी सेम है। देखिए डिफरेंट क्या है स्ट्रक्चर, ये इसकी स्ट्रक्चर थी और ये क्या हो गई अब इसकी स्ट्रक्चर, दोनों क्या हो गई यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हो गए। इस प्रकार हमने यहाँ पे इसे क्या बोला है चेन आइसोमरिज्म। डिफरेंट क्या हुआ है उसके अकॉर्डिंग बोला है। यहाँ पे डिफरेंट क्या हुआ है चेन डिफरेंट हुई है, इसलिए हमने इसे क्या बोला है चेन आइसोमरिज्म। तो बस चेन आइसोमरिज्म में कुछ ध्यान नहीं रखना है, बस यही बोलना है क्या डिफरेंट होगा, चेन डिफरेंट होगी, सेम क्या होगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा। और ये जो चेन आइसोमरिज्म है वो किसका टाइप है, स्ट्रक्चरल आइसोमरिज्म का ये टाइप है, और इसका एग्जाम्पल हम कुछ इस प्रकार से ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा चेन आइसोमरिज्म जो टॉपिक है वो हो जाता है कंप्लीट, और बहुत ही अच्छे वे में मैंने आपको समझाया है। तो आप बस ये ध्यान रखना कि चेन क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए। अब हम यहाँ पे लेंगे सेकेंड एग्जाम्पल लेंगे जो है हमारा पोजिशनल आइसोमरिज्म।
तो देखिए स्टूडेंट्स, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यहाँ पे पोजिशनल आइसोमेरिज्म। तो देखिए यहाँ पे आपको पोजिशनल नाम से ही समझना पड़ेगा। आप सोचिए जरा, पोजिशनल से आप क्या मीनिंग समझ सकते हो। यानी यहाँ पे हमारा सेकंड क्या है, पोजिशनल आइसोमेरिज्म। क्या है, पोजिशनल आइसोमेरिज्म। यानी आपको यहाँ पे मीनिंग अपने दिमाग में सोचना पड़ेगा कि पोजीशन, यहाँ पे पोजीशन क्या होगी, डिफरेंट। तो यहाँ पे हम अगर डेफिनेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, सेम क्या लिखेंगे, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या लिखेंगे, same molecular formula, but different क्या होगी, पोजीशन। तो लिख लीजिए आप यहाँ पे डिफरेंट क्या होगी, यहाँ पे आपकी पोजीशन। अब यहाँ पे जो डिफरेंट पोजीशन होगी वो किसी भी फंक्शनल ग्रुप की हो सकती है। यानी आप यहाँ पे OH ले लीजिए, डबल बॉन्ड ले लीजिए, किसी भी प्रकार का आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट्स लगा सकते हैं, कुछ भी लगा लीजिए, बस उसकी पोजीशन क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया, पोजिशनल को हिंदी में बोलते हैं स्थिति। क्या बोलते हैं, स्थिति। और आइसोमेरिज्म समावयवता। तो क्या हो गया ये स्थिति समावयवता, यानी डिफरेंट क्या होगी आपकी, स्थिति डिफरेंट होगी, पोजीशन डिफरेंट होगी। तो देखिए सेम क्या हो गया, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, बट डिफरेंट क्या हो गया यहाँ पे, पोजीशन डिफरेंट हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं किसी भी प्रकार का। तो ले लिया मैंने, मान लीजिए एग्जाम्पल ले लिया एल्कोहल। क्या एग्जाम्पल ले लिया, एल्कोहल। जैसे आपको इस प्रकार से एल्कोहल दिया हुआ है, यहाँ पे आप वैलेंसी पूरी कर लीजिए। तो देखिए ये क्या है आपका, एल्कोहल है। अब आप मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखिए, कितने कार्बन है, 4 कार्बन है। फिर हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हैं, देखिए 3 and 3 6 7 8 9 10। तो हाइड्रोजन कितने हो गए यहाँ पे, 10, और कार्बन कितने हो गए, 4। तो C4H10। फिर देखिए यहाँ पे ये एक ऑक्सीजन है, यानी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपका क्या बन गया यहाँ पे, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या बन गया, C4H10O। यानी यहाँ पे ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जब आप आइसोमर बनाओगे तब क्या होना चाहिए, ये C4H10O ही रहना चाहिए। तो देखिए ड्रॉ करिए आप, इसका आइसोमर ड्रॉ करिए। यानी अब आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका आपको आइसोमर ड्रॉ करना है। तो देखिए आप किस प्रकार इसे सोल्व करोगे। आपको इस OH ग्रुप को इस सेकंड पोजीशन के अलावा इधर या इधर कहीं पे भी जोड़ना है, बट नेम क्या होना चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए। तो देखिए हम जोड़ लेते हैं इसे।
कुछ हम इस प्रकार इसे देख लेते हैं। मैंने इस OH को मान लिया, यहाँ पे लगा दिया। अब आप क्या करो, यहाँ पे हाइड्रोजन ऐड कर लीजिए। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे हाइड्रोजन ऐड कर लिए, ओके कर लिया आपने। वैलेंसी देखिए 4 पूरी हो गई, यहाँ पे भी 4 पूरी है, यहाँ पे भी 4 है, यहाँ पे भी 2 है। अब इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखिए 1 2 3 4। कार्बन कितने हो गए, 4 हो गए। अब हाइड्रोजन देखिए 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी हाइड्रोजन कितना आ गया 10। फिर क्या है, ऑक्सीजन कितना है 1। तो देखिए ये रहा आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला और यहाँ पे भी क्या है, ये रहा आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। तो बताइए मॉलिक्यूलर फॉर्मूले की जो फर्स्ट कंडीशन थी सेम होना, वो क्या हो गया यहाँ पे आपका एकदम करेक्ट है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो गया, सेम। फर्स्ट कंडीशन फुलफिल है। अब सेकंड कंडीशन क्या होनी चाहिए, पोजीशन डिफरेंट होनी चाहिए। यहाँ पे देखिए ये जो OH है वो क्या आ रहा था, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, कौन सी पोजीशन पे आ रहा था, सेकंड पोजीशन पे आ रहा था। बट यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 कौन सी पोजीशन पे आ रहा है, फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है। यानी आपने इस OH ग्रुप की जो पोजीशन है वो सेकंड से हटा के फर्स्ट कर दी, यानी इसकी आपने पोजीशन क्या कर दी, डिफरेंट कर दी। बट मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या था, वो का वही था, यानी यहाँ पे सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी अपना है। तो ये क्या हो गया आपका, एक प्रकार का आइसोमर हो गया। इस प्रकार आपको क्या करना है, आइसोमर देखना है। अब कुछ विद्यार्थियों के दिमाग में ये बात होती है कि जैसे हमने OH यहाँ लगाया वैसे एक हम OH यहाँ पे भी लगा सकते हैं, एक हम OH यहाँ पे भी लगा सकते हैं, यानी यहाँ पे चार चार आइसोमर पॉसिबल हो सकते हैं। पर आप जरा सोचिए, अगर ये मैंने OH यहाँ लगाया होता तो क्या ये सही बात होती? लगा के देख लीजिए, देख लीजिए आप, CH3 मुझे ये यहाँ लगाना है, CH2 CH2 लगा लिया, CH3 CH2 CH CH3 OH। देखिए ये सेकंड पोजीशन पे था। अब आप नेमिंग करोगे तो नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करोगे 1 2 3 4। तो बताइए अभी भी ये कौन सी पोजीशन पे है, सेकंड पोजीशन पे, और अभी भी कौन सी पोजीशन पे है, सेकंड पोजीशन पे। तो क्या कोई चेंज हुआ? बस आप नेम लिख के देखो, अगर नेम डिफरेंट है तो पक्का वो आइसोमर होगा। नेम लिखिए आप एक बार, इसका नेम लिखिए, मेथ एक प्रो ब्यूट। क्या है ये, ब्यूट है। क्या है, ब्यूट है। ये कितने नंबर पे है, सेकंड पोजीशन पे है। तो ये तो क्या हो गया, ब्यूटेन। ये क्या हो गया, ब्यूटेन, सेकंड पोजीशन पे। तो आप क्या लिखोगे, ब्यूटेन टू ऑल, यानी आपका ये नाम हो गया। अगर आपने इसका ये वाला आइसोमर ड्रॉ किया तो मेथ एक प्रो ब्यूट, ये क्या है, ब्यूट है, बॉन्ड क्या है, सिंगल, तो ब्यूटेन हो गया। अब क्या है, फर्स्ट नंबर पे ही क्या है, ओल है, तो फर्स्ट पे आपने क्या लगा दिया, वो ओल। तो देखिए ब्यूटेन 1 ओल था यहाँ पे, और यहाँ पे क्या है, ब्यूटेन 2 ओल है, यानी ये भी डिफरेंट है, ये भी डिफरेंट है, दोनों क्या हो गए, अलग अलग हो गए। अब आप इसका नाम लिखिए, देखिए मेथ एथ प्रो ब्यूट, क्या आएगा, ब्यूटेन, और ये कितने नंबर पे है, देखिए सेकंड नंबर पे ही है, तो नाम क्या आ गया, ब्यूटेन 2 ओल। तो आप देखिए ये भी ब्यूटेन 2 ओल है, ये भी ब्यूटेन 2 ओल है, तो क्या ये आइसोमर हुए, ये आइसोमर नहीं होंगे। ओनली आइसोमर क्या होगा, ये वाला आइसोमर होगा इसका। इस प्रकार आपको पहचानना है कि कब आइसोमर आपको बोलना है कि हाँ करेक्ट है और कब बोलना है कि आइसोमर नहीं है। आप बस एक बार नेम लिख के देख लीजिए। इसीलिए मैंने IUPAC जो नेमिंग है वो स्टार्टिंग में ही करवाई थी, ताकि आइसोमरिज्म में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आपको न आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप पोजिशनल आइसोमेरिज्म को किस प्रकार से यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। बस कुछ नहीं करना है, आपको देखना है कि जो फंक्शनल ग्रुप है उनका जो पोजीशन होगा वो आपको क्या करना है, चेंज करना है। अब फंक्शनल ग्रुप का पोजीशन है वो किस प्रकार से चेंज करना है वो मैंने आपको बता दिया। अब साथ ही दिमाग में बात आ रही है फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, तो फंक्शनल ग्रुप का जो लेक्चर है मैंने पहले ही बना दिया कि फंक्शनल ग्रुप किस टाइप के होते हैं और फंक्शनल ग्रुप कौन से कौन से होते हैं, वो सब मैंने आपको बता दिया था। तो आप मेरे पहले के वीडियो को जाके देख सकते हैं अगर आपको फंक्शनल ग्रुप को इन डिटेल पढ़ना हो तो। इस प्रकार यहाँ पे आज के लेक्चर में हमने देखा चेन आइसोमेरिज्म क्या होता है और पोजिशनल आइसोमेरिज्म क्या होता है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में यहाँ पे देखने वाले होंगे कि यहाँ पे हमारा जो मेटामेरिज्म होता है वो क्या होता है, टोटोमेरिज्म क्या होता है। इस प्रकार हम यहाँ पे देखेंगे फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म क्या होता है, कैसे हम फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म को यहाँ पे डिफाइन करेंगे, यानी यहाँ पे इन डिटेल हम आइसोमेरिज्म को और आगे पढ़ने वाले हैं। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।